नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। यहाँ पे हम लोगों ने लास्ट टाइम अपना टेंथ क्लास की Geography का ये पहला चैप्टर छोड़ा था, वहीं से हम लोग शुरू कर रहे हैं। यहाँ पे बात करेंगे Rio de Janeiro earth summit उन्नीस सौ बानवे के बारे में। तो भैया 1992 जून में 100 हेड्स ऑफ स्टेट्स ब्राज़ील के रियो डी जेनेरियो शहर में मिले। बहुत ही खूबसूरत शहर है, हालांकि कोरोना के बाद तो एकदम ही बवाल हो गया था यहाँ पे, बट यहाँ पे पहली इंटरनेशनल अर्थ समिट हुई। क्या काम था इंटरनेशनल अर्थ समिट का? अर्जेंट प्रॉब्लम्स देखनी थी इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन से रिलेटेड, सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट से रिलेटेड ग्लोबल लेवल पे। जितने भी लीडर्स आए थे सबने मिलकर साइन किया declaration on global climatic change and biological diversity. तो देखिए ये जो रियो कन्वेंशन था इसने ग्लोबल फॉरेस्ट प्रिंसिपल्स को एंडोर्स किया। मतलब दुनिया भर में जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हुई थी, कुछ इनफॉर्मल समिट्स हुए थे, वहाँ पे बातचीत करते थे लीडर्स कि हाँ भाई फॉरेस्ट को बचा के रखेंगे। तो कुछ बेसिक फॉरेस्ट प्रिंसिपल्स थे जो ऑलरेडी एग्जिस्टेंस में थे, तो बोला गया कि भैया फॉरेस्ट प्रिंसिपल्स को हम लोग मानेंगे। साथ साथ एजेंडा 21 की बात की गई और एक चीज़ की बात की गई sustainable development in twenty first century. तो जब ये 1992 वाली अर्थ समिट की बात होती है, यहाँ पे एजेंडा 21 और सस्टेनेबल डेवलपमेंट ये दो शब्द सबसे ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। अब देखते हैं एजेंडा 21 क्या है। एक और बात, ये जो 1992 की अर्थ समिट है इसको बोला जाता था United Nations Conference on Environment and Development. आपको पता है सीधे सीधे ये पूछ दिया था यूपीएससी ने United Nations Conference on Environment and Development के बारे में, शायद 2014 या 2013 के प्रीलिम्स में ये क्वेश्चन था। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों वीडियो पे लाइक का बटन, अगर आपको मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन नहीं मिल रही है तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिए। मैं अपने जो व्यूअर्स हैं उससे सबसे पहले अगर कोई अपडेट दूंगा तो टेलीग्राम में दूंगा, तो टेलीग्राम पे आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप मुझसे कुछ बातचीत करना चाहते हैं कुछ स्पेसिफिक बारे में तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके मैसेज भी कर सकते हैं, वहाँ पे भी अपडेट्स मिल जाएंगे। साथ साथ मेरे द्वारा बनाई गई आपकी प्रिपरेशन से रिलेटेड वीडियोस के लिए आप मुझे मेरे चैनल के मेंबर भी बन सकते हैं ज्वाइन बटन को दबा के। सबसे पहले देखते हैं एजेंडा 21 क्या है ये। It's a declaration signed by world leaders in 1992 at this UNCED Earth Summit जो कि ब्राजील में हुई थी, वहां पे इस एजेंडा 21 के डिक्लेरेशन पे हस्ताक्षर हुए थे। एजेंडा 21 क्या एम करता है? तो भाई ग्लोबल सस्टेनेबल डेवलपमेंट को मीट करना है, ये एम करता है। तो एजेंडा 21 एक ऐसा एजेंडा है जिससे हम क्या करेंगे, इन्वायरमेंटल डैमेज को कॉम्बैट करेंगे, पॉवर्टी को कम करेंगे, डिजीज से लड़ेंगे। किसके थ्रू? ग्लोबल कोऑपरेशन के थ्रू। ग्लोबल कोऑपरेशन होगा कॉमन इंटरेस्ट में, म्यूचुअल बेनिफिट्स में और शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो एनवायरनमेंट को हम नुकसान ना पहुंचाएं, इसके लिए सारी कंट्रीज आपस में शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगी, एक रिस्पॉन्सिबल तरीके से काम करेंगी। और एक मेजर ऑब्जेक्टिव एजेंडा 21 का था कि that every local government should draw its own local agenda 21।
मतलब हर देश की सरकार अपने देश में एनवायरनमेंट को सुधारने के लिए अपना खुद का एक एजेंडा 21 लेके आएगी। ज़्यादातर देश लेके भी आए हैं, लेकिन बहुत कम देशों ने इसके थीम पे एक्चुअली काम किया है। फिर हम लोग बात करते हैं Resource Planning की। देखिए, जब भी किसी चीज़ का हमको इस्तेमाल करना होता है और प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल करना होता है तो उसमें प्लानिंग इन्वॉल्व होती है। रिसोर्सेज का अगर जुडिशियस ये यूज़ करना है तो आपकी प्लानिंग बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। और खासकर एक ऐसी कंट्री जहाँ पे अवेलेबिलिटी ऑफ रिसोर्सेज में बहुत सी डाइवर्सिटी है। डाइवर्सिटी मतलब हर जगह पे रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी यूनिफॉर्म तरीके से नहीं है। तो आपको देश में ऐसे बहुत से इलाके मिल जाएंगे जो रिसोर्सेज में बहुत रिच हैं, वहीं पे आपको कुछ ऐसे इलाके मिल जाएंगे जो रिसोर्सेज में बहुत ज़्यादा डेफिशिएंट हैं। कुछ ऐसे इलाके हैं इंडिया में जो रिसोर्सेज में सेल्फ सफिशिएंट है, कुछ ऐसे इलाके हैं जहाँ पे रिसोर्सेज कम है। अच्छा, कुछ ऐसे इलाके हैं जहाँ पे कुछ रिसोर्सेज में सेल्फ सफिशिएंट है, कुछ एक्सेस है, कुछ है ही नहीं। तो यहाँ पे एक मिसमैच सा बनता नजर आ रहा है ओवरऑल देश की रिक्वायरमेंट्स में। एग्जाम्पल देखते हैं, अगर आप बात करो जस्ट झारखंड, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश जैसे स्टेट्स की, तो भैया गजब के मिनरल डिपॉजिट्स और कोल डिपॉजिट्स मिलते हैं। अभी देश के सारे स्टेट्स में इतने मिनरल और कोल डिपॉजिट्स आपको नहीं मिलेंगे। वहीं पे अगर आप अरुणाचल प्रदेश जैसे स्टेट की बात करो तो वहां पे भैया अबंडेंस ऑफ पानी है। ब्रह्मपुत्रा वाली जो रिवर है वो भैया भर के बहती है, खूब पानी है। बट प्रॉब्लम यह है कि पानी तो खूब है लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट नहीं है, तो उस पानी का एक लिमिट से ज़्यादा आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। चूंकि रिसोर्स है बट रिसोर्स को इस्तेमाल करने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर और टेक्नोलॉजी होनी ज़रूरी है। फिर बात की जाए राजस्थान की, तो राजस्थान में ज़बरदस्त पोटेंशियल है सोलर एनर्जी का, विंड एनर्जी का, लेकिन राजस्थान में पानी की कमी है, ड्राई स्टेट है, डेजर्ट स्टेट है। लद्दाख की बात करिए तो कोल्ड डेजर्ट से बहुत ही खूबसूरत इलाका, दुनिया भर के टूरिस्ट जाते हैं, कल्चरल हेरिटेज रिच है, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेटेजिक इलाका है, बट पानी नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, वाइटल मिनरल्स नहीं है। आज तक वहाँ पे इंटरनेट की सुविधा भी प्रॉपर तरीके से नहीं समझ पहुंची है। तो कहीं ना कहीं आप देख सकते हो हमारे देश के अलग-अलग हिस्से में डाइवर्सिटी है। तो इस डाइवर्सिटी को दूर करने के लिए सेंट्रलाइज्ड बेसिस पे और साथ-साथ रीजनल और लोकल लेवल पे एक प्रॉपर Resource Planning करने की जरूरत है। और ये Resource Planning कुछ इस तरीके से करनी चाहिए कि भैया रिसोर्सेज को इक्विटेबल तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किया जा सके। और जब भी किसी चीज पे काम हो रहा हो, रिसोर्स एलोकेशन हो रहा हो, तो सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ-साथ जो स्टेट गवर्नमेंट है, जो राज्य की सरकारें हैं, उनका भी उसमें कुछ कहना हो, उनका भी उसमें उतना ही रोल हो। इंडिया में Resource Planning की कुछ बातें कर लेते हैं। अभी इंडिया में अगर आप Resource Planning की बात कर रहे हो तो थोड़ी सी टेक्निकल चीज़ें यहाँ पे बात की जाएंगी। जैसे कि Resource Planning एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, क्यों है? क्योंकि यहाँ पे आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा और इन्वेंट्री बनानी पड़ेगी हमारे देश के रिसोर्सेज की रीजन वाइज। तो रीजन में जा जाके सर्वे करना पड़ेगा, मैपिंग करनी पड़ेगी, क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव, यानी कैसा रिसोर्स है और कितना रिसोर्स है। कैसा रिसोर्स आपको पता है, कोल के बहुत से टाइप होते हैं, एंथ्रासाइट, पीट, लिग्यूमिनस, बीट। तो भाई बिट्यूमिनस, सॉरी लेग्यूमिनस गलती से बोल दिया। तो कोल के कौन सा टाइप का रिसोर्स है इंडिया में, कितना है, तो इस तरीके का एस्टिमेशन करना पड़ता है, मेजरमेंट करना पड़ता है, ताकि उसके कितने फायदे हैं इनके बारे में एक इन्वेंट्री बनाई जा सके और फिर अकॉर्डिंगली उसका खनन किया जा सके, उसकी माइनिंग की जा सके। फिर साथ साथ evolving a planning structure endowed with appropriate technology, skill and institutional setup for implementing resource development plan. वही बोल रहा हूं मैं आपसे कि भाई आपने रिसोर्सेज को आइडेंटिफाई कर लिया कितने हैं, अभी उनको माइन करने के लिए, उनको इस्तेमाल करने के लिए क्या इंस्टीट्यूशंस हैं, किस लेवल का स्किल है हमारे यहाँ, क्या टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस है, इन सब चीज़ों को देख के प्लान बनाया जाएगा। और फाइनली रिसोर्स डेवलपमेंट प्लान को हमारे नेशनल डेवलपमेंट प्लान के साथ मैच किया जाएगा। तो हमारा नेशन किस हिसाब से प्रोग्रेस कर रहा है, हमें स्टील की कितनी ग्रोथ करनी है, हमें टेक्नोलॉजी की फील्ड में कितना आगे बढ़ना है, इन सब चीज़ों के हिसाब से हमारे रिसोर्स के डेवलपमेंट को मैच करा के आगे बढ़ा जाएगा। तो आप देखोगे कि India has made concerted efforts for achieving the goal of resource planning right from the first five year plan launched after independence. मतलब इंडिया ने Resource Planning के फील्ड में इंडिपेंडेंस के बाद से सीधे फर्स्ट ईयर प्लान में ही अपने प्लानिंग बनानी शुरू कर दी थी। अब बात यह है दोस्तों कि the availability of resources is a necessary condition for development of any region. बात यह है कि देखिए कहीं पे अगर डेवलपमेंट होना है तो रिसोर्स होना जरूरी है, एक चीज है, लेकिन केवल रिसोर्स के होने से डेवलपमेंट हो जाएगा ये जरूरी नहीं है। तो अगर रिसोर्स है तो उस रिसोर्स को एक्सप्लॉइट करने के लिए अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजी और इंस्टीट्यूशंस भी होने चाहिए आपको, तभी उस रिसोर्स का आप कुछ यूज कर पाओ। अब आप कोयले की बात कर लो, कोयला पत्थर है। अभी अगर आपको ये पता ही नहीं है कि कोयले का इस्तेमाल क्या है तो वो हमेशा आपके लिए पत्थर ही रहेगा और पत्थर नॉर्मली हमारे लिए यूजलेस है। तो कहीं पे रिसोर्स है तो आपको उस रिसोर्स को एक्सप्लॉइट करना आना चाहिए टेक्नोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से, स्किल के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसके लिए प्रॉपर इंस्टीट्यूशनल कैपेसिटी होनी चाहिए, तभी आप रिसोर्सेज का इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल हमारे देश की अगर आप बात करो, ऐसे बहुत से इलाके हैं जो रिच हैं रिसोर्सेज में, बट वो इकोनॉमिकली बहुत बैकवर्ड हैं। झारखंड छत्तीसगढ़ की बात कर लीजिए, और ऐसे बहुत से इलाके हैं जहां पे रिसोर्स बेस बहुत पुअर है बट वो इकोनॉमिकली डेवलप्ड है। आप गोवा की बात कर सकते हो। ओके, मैंने आपको कुछ एग्जाम्पल्स दे दिया, आप और एग्जाम्पल्स खुद से भी ढूंढ सकते हो। कोलोनाइजेशन की बात की जाए, कोलोनाइजेशन मतलब अंग्रेज जिन्होंने जो हमारे देश को आके कॉलोनी बनाया। ऐसे दुनिया में उस समय पे बहुत सी ऐसी कंट्रीज थी जिनको कॉलोनी बना रहा था, जैसे अफ्रीका की ऑलमोस्ट सारी कंट्रीज गुलाम थी, साउथ ईस्ट एशिया की बहुत सी कंट्रीज गुलाम थी, तो इंग्लैंड, फ्रांस, अमेरिका जैसी कॉलोनीज ने इनके ऊपर कब्जा कर रखा था।
तो कॉलोनाइजेशन की हिस्ट्री हमको क्या बताती है कि उन कॉलोनीज पे कब्जा क्यों करते थे ये कॉलोनियल पावर्स, क्योंकि वहां पे उनको बहुत रिच रिसोर्सेज मिलते थे। और चूंकि इन कॉलोनियल कंट्रीज के पास, मतलब ये जो कॉलोनीज थी इंडिया, साउथ ईस्ट एशिया की जो कंट्रीज थी जिनके पास रिसोर्सेज थे, उनके पास टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस नहीं थी उन रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करने की। वो टेक्निकल, टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस उन कॉलोनाइजिंग कंट्रीज के पास थी, इंग्लैंड फ्रांस जैसी, जो कि इस लेवल का हनन कर रहे थे, शोषण कर रहे थे। तो कहीं ना कहीं जो कंट्रीज कॉलोनाइज हुई उनको इस चीज का घाटा था। तो भाई देखिए, सीधी सीधी बात यह है कि resources can contribute to the development only, resources आपके डेवलपमेंट में एक मेजर रोल प्ले कर सकती हैं जब उनको एक्सप्लॉइट करने के लिए अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस हो, इंस्टीट्यूशनल प्रोग्रेस हो, ठीक है। फिर अगर आगे बात की जाए, in India development in general and resource development in particular does not only involve the availability of resources but also the technology, quality of human resources and the historical experiences of people. यानी कि कितने रिसोर्स हैं ये मैटर करता है, उन रिसोर्स को हनन करने की आपके पास क्या टेक्नोलॉजी है ये मैटर करता है, क्वालिटी ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेज क्या है, और साथ-साथ लोगों के हिस्टोरिकल एक्सपीरियंसेस क्या है। इन सब चीज़ों पे डिपेंड। लोगों के हिस्टोरिकल एक्सपीरियंसेस का मतलब ये है कि फॉर एग्जांपल फॉरेस्ट इलाकों में अगर कुछ ट्राइबल्स रह रहे हैं और हिस्टोरिकली वो हमेशा से उस जगह पर रह रहे हैं, वो उनकी जगह है, और वहां पे आपको बड़ी कोल माइन मिल गई तो उनको हटा के वहां पे हनन करने में परेशानी हो सकती है, ठीक है। फिर आगे बात की जाए कंजर्वेशन ऑफ रिसोर्सेज की। रिसोर्सेज किसी भी देश की डेवलपमेंटल एक्टिविटी के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर इररेशनल तरीके से इन रिसोर्स का कंजम्पशन किया जाएगा, ओवर यूटिलाइजेशन किया जाएगा, तो बहुत सी इन्वायरमेंटल, सोशल और इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स इसके साथ जुड़ी हुई होंगी। इसलिए रिसोर्स कंजर्वेशन को करना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है ना। और ये बहुत इंपॉर्टेंट वजह रही है, बहुत सारे लीडर्स ने भी इसके ऊपर आवाज उठाई है, जैसे गांधी जी। गांधी जी का एक स्टेटमेंट था और वो स्टेटमेंट बहुत परफेक्ट था, वो उस समय पे भी बहुत ज्यादा रेलेवेंट था, ये आज भी बहुत ज्यादा रेलेवेंट है। गांधी जी ने क्या बोला? There is enough for everyone's need and not for everybody's greed. यानी लोगों की जरूरत के हिसाब से हमारे नेचर ने हमें बहुत कुछ दे रखा है, लेकिन लोगों के लालच के हिसाब से हमारे नेचर ने हमको उतना कुछ नहीं दिया है। तो गांधी जी ने बोला कि जो ग्रीडी और सेल्फिश इंडिविजुअल्स हैं और इन सेल्फिश इंडिविजुअल्स ने जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी बनाई है जिससे रिसोर्सेज का एक्सप्लॉयटेशन करते हैं, इससे नेशनल और ग्लोबल लेवल पे रिसोर्स का डिप्लीशन होता है, जिससे एनवायरनमेंट भी खराब होता है, हमारे रिसोर्सेज भी जल्दी खत्म होते हैं, और जो रिच लोग हैं जिनके पास मीन्स की अवेलेबिलिटी है वो सारे फायदे उठा ले जाते हैं, और नीचे के लेवल पे जो लोग हैं, जो थोड़े गरीब हैं, जो थोड़े पिछड़े हुए हैं, मार्जिनलाइज्ड हैं, वल्नरेबल हैं, उनको कुछ नहीं मिलता।
तो जब सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात होती है, रिसोर्स के ऑप्टिमम यूज की बात होती है, तो यहाँ पे सबसे पहले एक क्लब निकल के आता है, क्लब ऑफ रोम। और क्लब ऑफ रोम से रिलेटेड डायरेक्ट क्वेश्चन यूपीएससी ने पूछा था। अब आप सोचिए, क्लब ऑफ रोम से रिलेटेड डायरेक्ट क्वेश्चन यूपीएससी ने पूछा, उस समय पे लोगों को लगा कि ये क्लब ऑफ रोम कहाँ लिखा है, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। आप सोचो दोस्तों, लोग पूछते हैं एनसीईआरटी क्यों पढ़ना, जब क्लब ऑफ रोम आ गया था ना यूपीएससी में, लोगों का दिमाग खराब हो गया था कि यार ये कैसे पूछ दिया, ये तो न्यूज में है नहीं, करंट अफेयर्स में है नहीं, तो एनसीईआरटी में तो है ना भाई, तो आ गया। सबसे पहले क्लब ऑफ रोम ने बात की कि भैया 1968 में ये बातचीत हुई कि रिसोर्स कंजर्वेशन को प्रॉपर तरीके से करना है। 1974 में गांधीयन फिलोसफी को आगे बढ़ाते हुए, Gandhian philosophy in resource conservation को आगे बढ़ाते हुए शूमाकर जी ने अपनी किताब लिखी स्मॉल इज ब्यूटीफुल। इस किताब में इन्होंने लिखा कि ग्लोबल लेवल पे रिसोर्स कंजर्वेशन कितना इंपॉर्टेंट है। यही बात ब्रंटलैंड कमीशन रिपोर्ट 1987 ने भी बोली। तो इसके बेसिस पे आप देखोगे ब्रंटलैंड कमीशन रिपोर्ट 1987 के बेसिस पे सस्टेनेबल डेवलपमेंट की अवधारणा पूरे दुनिया में तेजी से प्रमोट की जाने लगी और ये बोला जाने लगा कि कहीं ना कहीं रिसोर्स के कंजर्वेशन की जरूरत है। क्योंकि उस समय पे अगर आप यूएसए और जो यूरोपियन कंट्रीज है इनको देखोगे ना भैया, गजब लेवल पे ये लोग रिसोर्स का कंजम्पशन, कंजम्पशन कर रहे थे। उस समय पे इंडिया चाइना जैसी कंट्रीज तो गरीब थी, बट ये जो यूरोपियन कंट्रीज थी, कनाडा था, नॉर्थ अमेरिकन कंट्रीज थी, ये बहुत ज़्यादा रिच थी, बहुत मैसिव स्केल पे रिसोर्स का कंजम्पशन कर रही थी। तो ये बात उठने लगी कि अगर आप इतनी तेजी से रिसोर्स का कंजम्पशन करोगे तो भाई फ्यूचर जनरेशन के लिए, फ्यूचर रेसेस के लिए कुछ बचेगा ही नहीं, आप खुद ही सब खा पी के खत्म कर दोगे। ओके, तो फिर ये सारे व्यू पॉइंट एक सब्सिक्वेंट किताब में छपे जिसका नाम है आवर कॉमन फ्यूचर, और बाद में सस्टेनेबल डेवलपमेंट को एक इंपॉर्टेंट एम की तरह माना गया earth summit at Rio de Janeiro Brazil in 1992। अभी जब रिसोर्स मोबिलाइजेशन की बात हो रही है तो हम लोग लैंड सोर्सेज की भी बात करते हैं। देखिए, हम लोग जमीन पे रहते हैं, हमारी सारी की सारी, हमारी ज्यादातर economic activities, actually most of the economic activities are related to land. Land obviously एक नेचुरल सोर्स की तरह निकल के आता है। जितनी भी नेचुरल वेजिटेशन है लैंड पे, वाइल्ड लाइफ लैंड पे, ह्यूमन लाइफ लैंड पे, इकोनॉमिक एक्टिविटीज लैंड पे हो रही, ट्रांसपोर्ट सेक्टर, कम्युनिकेशन सेक्टर, सारे सिस्टम्स लैंड पे लगे हुए हैं। तो लैंड एक एसेट है और लैंड एक लिमिटेड एसेट है। अगर देखा जाए, इंडिया की बात की जाए, land under important relief features in India, तो plains is around 43% of the India's land, mountains is around 30% of India land, plateau is around 27% of India's land. और लैंड एक फाइनाइट रिसोर्सेज है। खासकर इंडिया जैसी कंट्री की बात की जाए जहां इतनी ज़्यादा आबादी है, वहां लैंड ऑब्वियसली एक बहुत फाइनाइट रिसोर्स की तरह निकल के हमारे सामने आता है। इसलिए जब भी लैंड को अलग-अलग पर्पसेस के लिए इस्तेमाल करने की बात करी जाती है तो बहुत ज़्यादा केयरफुल प्लानिंग उसके साथ एसोसिएट होनी चाहिए। लैंड में बहुत सारे रिलीफ फीचर्स हैं जैसे माउंटेन्स, प्लेट्यूज, प्लेन्स और आइलैंड्स। 43% प्लेन है, और ये प्लेन लैंड बहुत ज़रूरी है, एक तो एग्रीकल्चर के पर्सपेक्टिव से, चूँकि माउंटेनियस इलाकों में एग्रीकल्चर थोड़ा सा लिमिटेड हो जाता है, दूसरा इंडस्ट्री के पर्सपेक्टिव से। अगर बात की जाए माउंटेन्स की तो 30 percent of the surface area वहाँ पे माउंटेन्स एक अलग ही वजह से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल एक ग्रीन, मतलब एक अलग ही तरीके का इकोसिस्टम है वो। दूसरी चीज़, इन्हीं माउंटेन से नदियां निकलती हैं और ये नदियां खासकर अगर हिमालयन नदियों की बात करो तो पेरेनियल फ्लो है इनका, यानी पूरे साल ये नदियां बहती हैं, तो पूरे साल ये पानी की अवेलेबिलिटी को नॉर्दर्न इंडिया में इंश्योर करती हैं। आप देखोगे सदर्न इंडिया की भी बहुत सारी नदियां वेस्टर्न घाट से निकल रही हैं, वो भी माउंटेन्स हैं। प्लस माउंटेन में टूरिज्म होता है, बहुत सारे इकोलॉजिकल एस्पेक्ट्स जुड़े हुए हैं, कुछ ऐसी स्पेशीज हैं प्लांट्स की जिनके मेडिसिनल पर्पसेस हैं। ओके, आगे बात की जाए तो हमारे देश का 27% जो इलाका है वो प्लेट्यू इलाका है। यहाँ पे रिच रिजर्व्स मिलेंगे मिनरल्स के, फॉसिल फ्यूल्स के, फॉरेस्ट के। तो लैंड अपने आप में ही बहुत सारे तरीकों की तरफ से इस्तेमाल किया जा सकता है। अब इंडिया में लैंड को किस किस तरीके से यूटिलाइज किया गया, सेग्रीगेट किया, इसकी बात कर लेते हैं। सबसे पहले आते हैं फॉरेस्ट। दूसरे नंबर पे land not available for cultivation. अभी land not available for cultivation में दो टाइप्स हैं, एक तो बैरन और वेस्ट लैंड, दूसरा land put to non agricultural uses, यानी बिल्डिंग्स, रोड्स, फैक्ट्रीज को बनाने के लिए जिस लैंड को इस्तेमाल किया गया, तो ये वो लैंड हो गया जो कल्टीवेशन के लिए अवेलेबल नहीं है। दूसरा है बैरन और वेस्ट लैंड। अब ये कितना कितना परसेंट है इसको अभी के लिए हम यहाँ डिस्कस नहीं कर रहे हैं, ये भी आएगा। फिलहाल के लिए आप टाइप्स ऑफ लैंड देखते जाइए। फिर थर्ड कैटेगरी में आता है अदर अनकल्टिवेटेड लैंड, जिसमें फैलो लैंड नहीं आता। फैलो लैंड हम अलग से डिस्कस करेंगे। फैलो लैंड के अलावा जो अदर कल्टिवेटेड लैंड है, इसमें आते हैं पैस्चर्स और ग्रेजिंग लैंड, जहां पे जाके ये जो भेड़ बकरियां हैं, गाय भैंसें हैं, वो चरती हैं, पास्चर्स हो गए। फिर मिसलेनियस ट्री क्रॉप्स के अंदर जो लैंड आते हैं, इसको नेट सोन इलाके में नहीं जोड़ा जाता है। कल्चरेबल वेस्ट लैंड, यानी कि पांच साल से ज्यादा अगर किसी लैंड पे क्रॉप को नहीं उगाया गया तो वो कल्चरेबल वेस्ट लैंड बन जाता है। तो ये तो वो लैंड हो गया जो कि अदर कल्टिवेटेड लैंड और फैलो लैंड की कैटेगरी में नहीं आता। फैलो मतलब खाली छोड़ा हुआ। फैलो लैंड की कैटेगरी में क्या होता है, एक तो है करंट फैलो, मतलब वहां पे एक एग्रीकल्चर ईयर या उससे कम में कल्टीवेशन ना किया गया हो। फिर इसी के अंदर एक सब कैटेगरी है अदर देन करंट फैलो, इसमें वो लैंड है जिसमें पिछले एक से पांच साल में कल्टीवेशन ना किया गया हो, और पांच साल से ऊपर अगर कल्टीवेशन नहीं किया गया तो वो अदर अनकल्टिवेटेड लैंड की कैटेगरी में चला जाएगा, किसमें, कल्चरेबल वेस्ट लैंड में। फिर नेट सोन एरिया की बात करते हैं। नेट सोन एरिया क्या होता है दोस्तों, वो इलाका जहां पे साल में क्रॉप उगाई जाती है। अभी आपको पता ही है दोस्तों कि हमारे यहाँ तीन सीजन्स हैं, जैद, खरीफ और राबी क्रॉप्स। इन तीनों सीजन्स में क्रॉप उगाए जाते हैं। अब लैंड पे, एक ही लैंड पे खरीफ क्रॉप भी उगाया जाएगा, राबी क्रॉप भी उगाया जाएगा और जैद क्रॉप भी उगाया जाएगा। तो ऑब्वियस सी बात है, एक लैंड पे एक साल से ज्यादा बार सोइंग, क्रॉपिंग, हार्वेस्टिंग ये सब कुछ होता है।
तो भाई बात यह है कि मान लीजिए 100 हेक्टेयर्स ऑफ लैंड है, इस 100 हेक्टेयर्स ऑफ लैंड पे सीजन में मान लीजिए तीन क्रॉप्स उगाई गई, तो इस 100 हेक्टेयर्स ऑफ लैंड को तीन बार जोना जाएगा ना, 300 हेक्टेयर गिना जाएगा। तो नेट सोन एरिया तो आ जाएगा भाई ओवरऑल कितना लैंड है जिसको एक या एक से बार ज्यादा बार टिल किया जा रहा है। यहाँ पे एक कंसेप्ट निकल के आता है gross cropped area. Gross cropped area का मतलब क्या होता है दोस्तों कि मान लीजिए 100 hectares of net sown area है, इस 100 hectares of net sown area को एक साल में तीन बार सो किया गया, तो ओवरऑल लैंड यूजेज कितना हो गया 300 हेक्टेयर्स का, तो ये 300 हेक्टेयर्स क्या हो जाएगा, ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया। ठीक है, तो ये होता है दोस्तों। तो नेट सोन एरिया जिसपे मतलब साल भर का जो ओवरऑल लैंड है उसके ऊपर क्रॉप उगाई जा रही है। अभी उस लैंड के ऊपर बार बार आप अलग अलग क्रॉपिंग सीजन्स में क्रॉप उगाओगे तो ओवरऑल जो क्रॉप्ड एरिया है पूरे साल में वो बढ़ जाएगा, इसलिए ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया हमारे यहाँ आपको ज्यादा नजर आएगा। लैंड यूज पैटर्न की बात करते हैं इंडिया में, भैया लैंड यूज पैटर्न बहुत से फिजिकल फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, टोपोग्राफी पे डिपेंड करता है, क्लाइमेट पे डिपेंड करता है, सॉइल टाइप पे डिपेंड करता है, ह्यूमन फैक्टर्स पे डिपेंड करेगा, एक जगह की पॉपुलेशन कितनी है, वहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी, टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटी, वहाँ के कल्चर ट्रेडिशंस क्या हैं। तो यहाँ पे पेड़ को अगर नहीं काटा जाता है तो वहाँ पे फॉरेस्ट ज़्यादा होंगे, डिफॉरेस्टेशन होगा ही नहीं। यहाँ पे देखिए अलग अलग लैंड यूज कैटेगरी दिखा रखी है। एक डाटा है 1960 का ये वाला, एक डाटा है 2014 से 15 का ये वाला। यहाँ पे आप देखो, मैं कुछ ही डाटा आपको बताऊंगा। जैसे इस वाले पोर्शन की बात करो तो ये पोर्शन डिनोट करता है area under non agricultural uses. ये 46.26% था आपका किसमें, 60-61 में, और 45.5% हो गया दो हज़ार चौदह दो हज़ार चौदह पंद्रह में। कुछ मेजर चेंज नजर नहीं आ रहा है। मेजर चेंज यहाँ पे नजर आ रहा है फॉरेस्ट में, अठारह दशमलव ग्यारह परसेंट थे साठ इकसठ में, तेईस दशमलव तीन परसेंट हो गए चौदह पंद्रह में। हालांकि फॉरेस्ट को गिनने की मेथोडोलॉजी को यहाँ पे थोड़ा क्वेश्चन किया गया, बट उस पर नहीं जाते। फिर ये अठारह दशमलव ग्यारह परसेंट वाला इलाका जो बैरन और अनकल्चरेबल वेस्ट लैंड है, ये अब केवल साढ़े पाँच प्रतिशत बचा है दो हज़ार चौदह पंद्रह में। तो ये कुछ ट्रेंड हैं जो आपको नजर आ रहे हैं, इनको ट्रेंड को अभी आगे टेक्स्ट में भी एक्सप्लेन किया गया है, देखते हैं। अगर देश के ओवरऑल ज्योग्राफिकल एरिया की बात की जाए तो this is somewhere around 3.28 million square kilometre, लेकिन डाटा केवल 93% ऑफ द ज्योग्राफिकल लैंड के लिए अवेलेबल है, क्योंकि ऑलमोस्ट सारे नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स के लैंड की सर्वेइंग हो सकती है, हो चुकी है। आसाम में पूरी सर्वेइंग नहीं हो रही है। फिर जम्मू एंड कश्मीर का एक बहुत मेजर इलाका चाइना ने कब्जा रखा है, पाकिस्तान ने कब्जा रखा है, तो उस इलाके में हम सर्वे नहीं करवा पाए क्योंकि ऑब्वियस सी बात है वहां पे चाइना और पाकिस्तान का कब्जा है। अगर आप ऊपर के फिगर्स को देखोगे तो आपको दिख रहा है कि परमानेंट पास्चर के अंदर जो लैंड अवेलेबिलिटी है वो घट रही है। देखते हैं, परमानेंट पास्चर है ये वाला कलर, ये वाला कलर क्या दिखाता है 4.71%, ओके, यहां पे ये चीज हो गई 3.3%। तो जो परमानेंट पास्चर्स हैं जो कि कैटल को ग्रेज कराने के लिए काम हो रहे हैं वो कम हो रहा है। तो यहाँ पे सवाल उठाया जा रहा है कि अगर हमारे परमानेंट पास्चर्स कम होंगे तो हम अपने कैटल पॉपुलेशन को कैसे सपोर्ट करेंगे। फिर Most of the other than current fallow lands are either of poor quality और the cost of cultivation of such land is very high. Hence these lands are cultivated once or twice in about 2 to 3 years, and if these are included in the net sown area, then the percentage of NSA in India comes to about 54% of the total reporting area. भाई बात यहाँ पे क्या बोली जा रही है, इस इलाके की बात हो रही है, किसकी? Other than current fallow, other than current fallow इलाका, ये देखिए fallow other than current fallow, ये यहाँ पे कितना दिख रहा है, साढ़े तीन प्रतिशत, तीन दशमलव छह प्रतिशत। अब बोला ये जा रहा है <clears throat> कि भाई अदर देन करंट फैलो का जो इलाका है ये वो लैंड है जहां पे क्रॉप का कल्टीवेशन ज्यादा होता नहीं है, अगर होगा भी तो दो से तीन सालों में एक या दो बार होगा, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे पैदावार ज्यादा है नहीं, तो इसको वैसे तो नेट सोन एरिया में इंक्लूड किया नहीं जाता है। मान लीजिए आप इसको नेट सोन एरिया में इंक्लूड कर भी देते हो तो उससे ओवरऑल जो नेट सोन एरिया है इंडिया का वो चौवन percent of the reporting area पे पहुंच जाएगा। बट फायदा क्या, अगर आप पूरे देश में नेट सोन एरिया की बात करो तो स्टेट बाय स्टेट ये नेट सोन एरिया बहुत वेरी करता है, ऑब्वियसली वेरी करेगा। कुछ जगहों पे प्लेन इलाके हैं, कुछ जगहों पे माउंटेन इलाके हैं। तो अगर आप बात करो पंजाब जैसे स्टेट की और आप बात करो उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड में पहाड़ है, पंजाब में पहाड़ उतने हैं नहीं, तो पंजाब प्लेन इलाका है, तो ऑब्वियस सी बात है पंजाब में जो सोन एरिया है, जो एग्रीकल्चर है वो ज्यादा हो सकता है व्हेन कंपेयर टू उत्तराखंड। तो यही बता रखा है। पंजाब और हरियाणा में अस्सी परसेंट इलाका आपका नेट सोन एरिया है। अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मणिपुर, अंडमान निकोबार में केवल दस परसेंट है। अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मणिपुर में तो वैसे भी हिल टोपोग्राफी डोमिनेंट है, तो वहां तो वैसे ही एग्रीकल्चर नहीं हो सकता। अगर पूरे देश की बात की जाए तो देश का तैंतीस परसेंट जो इलाका है वो फॉरेस्ट एरिया होना चाहिए। ये कहाँ लिखा है? ये नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी उन्नीस सौ बावन में लिखा है, बट क्या है? नहीं है। फॉरेस्ट इतने इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि देखिए इकोलॉजिकल बैलेंस को मेंटेन करना है तो फॉरेस्ट को तो लगा के रखना है। फॉरेस्ट के साथ मिलियंस ऑफ पीपल का लाइवलीहुड जुड़ा हुआ है जो पूरी तरीके से फॉरेस्ट पे डिपेंडेंट है। इनमें हमारे देश के ट्राइबल लोग आते हैं जिनके बारे में मैंने पहले आपको बताया है। ओके, फिर लैंड में वो इलाका जो कि वेस्ट लैंड है and land put to non agricultural uses. तो अब इन इलाकों में एग्रीकल्चर तो हो नहीं सकता। First of all waste land में क्या क्या आता है, तो रॉकी इलाका जहां पे चट्टाने, एरिड इलाका, डेजर्ट इलाका, राजस्थान का थार डेजर्ट, ये सब वेस्ट इलाका है। यहाँ पे देखिए कुछ भी नहीं हो सकता। तो जब यहाँ पे कुछ नहीं हो सकता तो आप इन इलाकों पे कुछ कर भी नहीं सकते। अब बात यह है कि इन इलाकों में जो प्रॉब्लम्स हैं वो दूसरे इलाकों में ना जाए। आपको पता है ना, डेजर्ट्स एक्सपेंड करते हैं और ये एक्सपेंड करते हैं लैंड डिग्रेडेशन के प्रोसेस के थ्रू। तो कहीं ना कहीं लैंड डिग्रेडेशन पे बातचीत करी गई है, इस पर हम थोड़ी देर में आते हैं। फिर कुछ ऐसा भी लैंड है जो नॉन एग्रीकल्चर यूजेस में है, जैसे कि आप रोड्स बनाने के हैं, रेलवेज बनानी है, एयरपोर्ट बनानी है, इंडस्ट्री बनानी है, तो ये जरूर चीज़ें भी ज़रूरी हैं। मॉडर्न इकोनॉमी के कंसेप्ट्स को देखा जाए तो।
तो अभी अगर इन सब चीज़ों को बनाना है तो उस लैंड को आपको एग्रीकल्चर से हटाना पड़ेगा। तो आप देखोगे दोस्तों, लैंड का जो यूजेज है ना वो लगातार बदल रहा है। कहीं ना कहीं हमको लैंड की यूजेज को कंजर्व करना है और मैनेज करना है, क्योंकि अगर हम नहीं करेंगे तो बहुत तेजी से Land Degradation होगा। और अगर हमारे लैंड की क्वालिटी गिरी तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि लैंड एक इंपॉर्टेंट रिसोर्स है, अगर हमारा रिसोर्स डिग्रेड होगा तो हमारी सोसाइटी और एनवायरनमेंट में इसके क्लियर कट इफेक्ट आएंगे। और खास बात दोस्तों लैंड की यह है कि लैंड को हमारे पूर्वजों ने हमारे साथ शेयर किया, हमारी जो फ्यूचर जनरेशन आएंगे, हमारे बच्चे, उनके बच्चों के बच्चे, उनके बच्चों के बच्चे, वो सब इसी लैंड को इस्तेमाल करने वाले हैं जिस पे हम लोग रह रहे हैं। हमारी 95% रिक्वायरमेंट्स फूड की, शेल्टर की, क्लॉथिंग की, ये लैंड से आती हैं, ठीक है ना। अब ह्यूमन एक्टिविटीज की लैंड्स का डिग्रेडेशन हो रहा है, इस लैंड के डिग्रेडेशन को रोकना है। ये लैंड का डिग्रेडेशन ह्यूमन एक्टिविटीज की वजह से हो रहा है, नेचुरली भी हो रहा है, बट जो नेचुरल फोर्सेस की वजह से लैंड का डिग्रेडेशन हो रहा है ना, वो ह्यूमन एक्टिविटीज की वजह से एग्रवेट हो गया, जिसको अरेस्ट करने की जरूरत है। तो अगर आप डेजर्ट इलाकों में जाओगे तो सैंड ड्यून्स का फॉर्मेशन होता है। आपको पता है ना, डेजर्ट्स अपने आप को एक्सपेंड करते हैं, वो फैलते ही चले जाते हैं, सैंड ड्यून्स बनते चले जाएंगे, ठीक है ना, विंड इरोजन की वजह से डेजर्ट्स फैलते चले जाएंगे। तो उस चीज को अरेस्ट करने की जरूरत है। फिर ह्यूमन एक्टिविटीज जैसे कि डिफॉरेस्टेशन Land Degradation करता है, ओवर ग्रेजिंग पास्चर्स का Land Degradation करता है, माइनिंग की वजह से Land Degradation होता है, क्वेरिंग की वजह से Land Degradation होता है। इन सब चीजों को कहीं ना कहीं रोकने की जरूरत है। जब माइनिंग होती है किसी जगह की तो जमीन को खोद दिया जाता है। तो अब जब उस जमीन को खोदा जाएगा तो सबसे पहले तो वहां पे आप पेड़ काटोगे, पेड़ काटोगे तो डिफॉरेस्टेशन होगा। तो आप देखोगे कि भैया झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और उड़ीसा में हैवी अमाउंट में डिफॉरेस्टेशन हुआ है, जिसकी वजह से सीवियर Land Degradation हुआ है। साथ साथ जब आप माइनिंग करते हो तो ऊपर की पूरी की पूरी लैंड की सरफेस को उखाड़ के बाहर फेंक देते हो, तो नीचे का इलाका एक्सपोज हो जाता है। एक बार आपने माइनिंग कर ली, वो माइनिंग पिट्स फिर खुली छोड़ दी जाती है। अरे उन माइनिंग पिट्स को भरो ना, लैंड लेवलिंग करो। लैंड लेवलिंग करती नहीं कंपनीज, उससे उनको नुकसान होता है। तो इससे इकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स हैं, डीप स्कार्स हो जाते हैं लैंड में, लैंड का डिग्रेडेशन होता है। फिर गुजरात, राजस्थान और मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र जैसी स्टेट्स की बात करो तो वहां पे ओवर ग्रेजिंग एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, एक वजह बन के आती है Land Degradation की। पंजाब, हरियाणा, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में क्या हुआ है कि भैया ट्यूबवेल दे दिए फार्मर्स को फ्री में, उन फार्मर्स ने नीचे से अंडरग्राउंड वाटर को खींच खींच के खींच खींच के इतना ज्यादा इरिगेशन किया कि अंडरग्राउंड जो वाटर टेबल है वो तो नीचे गई गई, प्लस वाटर लॉगिंग हो गई। इनके एग्रीकल्चर में वाटर लॉगिंग एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम है और वाटर लॉगिंग से सॉइल की क्वालिटी खराब होती है, सैलिनिटी बढ़ती है, एल्कलिनिटी बढ़ती है सॉइल की।
फिर भाई जो मिनरल प्रोसेसिंग होती है, जैसे grinding of limestone cement industry के लिए, कैल्साइट और सोपस्टोन का बनना सिरामिक इंडस्ट्री में, इससे डस्ट पैदा होती है। ये डस्ट एटमॉस्फेयर में निकलेगी तो लोगों की बॉडी में घुसेगी तो प्रॉब्लम कर सकती है, बहुत सारी बीमारियां कर सकती है। साथ साथ ये जमीन पर जब सेटल डाउन करेगी तो पानी के इन्फिल्ट्रेशन रेट को रोक दोगी। तो अगर सॉइल के ऊपर ये डस्ट गिरती है तो पानी का जो इन्फिल्ट्रेशन रेट है सॉइल में वो कम हो जाएगा, तो first of all water logging बढ़ेगी। दूसरी बात, वो पानी इन्फिल्ट्रेट नहीं करेगा तो नीचे ग्राउंड लेवल मेंटेन नहीं होगा। तो इस तरीके की कितनी प्रॉब्लम्स जुड़ी हुई हैं। फिर रिसेंटली आपने देखा कि जो इंडस्ट्रीज काम करती हैं वो अपनी गंदगी बाहर फेंकती हैं वेस्ट की तरह। अभी यही गंदगी पानी में भी जाती है, लैंड में भी जाता है। हमारे देश का एक बहुत बड़ा हिस्सा इससे पॉल्यूटेड होता है। तो कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों को रोकने की ज़रूरत है भाई। तो भाई इन सब प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है, उससे Land Degradation की प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है। तो इसके लिए पेड़ लगाइए, ग्रेजिंग का प्रॉपर मैनेजमेंट करिए, शेल्टर बेल्ट्स बनाइए, शेल्टर बेल्ट से विंड इरोजन, ठीक है ना, सॉइल इरोजन को कम किया जा सकता है, सैंड ड्यून्स को स्टेबलाइज किया जा सकता है। सैंड ड्यून्स को स्टेबलाइज करने के लिए थॉर्नी बुशेस भी लगा सकते हैं। जो सैंड के लैंड फॉर्म्स हैं इनको मैंने पहले भी एनसीईआरटी में डिस्कस किया है, मेरी सारी एनसीईआरटीज देखिए, आपको ये पता चलेगा कि एक चीज़ें कैसे होती हैं। फिर भैया वेस्ट लैंड का प्रॉपर मैनेजमेंट करना है, माइनिंग एक्टिविटीज़ पे कंट्रोल करना है, जो इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स को आप पानी में डिस्चार्ज कर रहे हो उनको प्रॉपर ट्रीट करके डिस्चार्ज करो ताकि उसमें गंदगी कम हो। अगर गंदगी कम हो गई तो लैंड कम पॉल्यूट होगा, वाटर कम पॉल्यूट होगा, तो इंडस्ट्रियल और सबर्बन इलाकों में जो पॉल्यूशन है वो कम होगा। और फाइनली आते हैं हम लोग सॉइल एज अ रिसोर्स पे। सॉइल एक इंपॉर्टेंट रेन्यूएबल नेचुरल रिसोर्स है। सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स, पेड़ पौधे, ये सब सॉइल से ही आते हैं। सन की एनर्जी प्लांट्स में आती है, प्लांट से एनिमल्स में जाती है, हम में आती है, एनिमल्स को हम खाते हैं, हम जिंदा रहते हैं। ओवरऑल ये सॉइल हमारे जिंदा रहने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। फ्यू सेंटीमीटर्स ऑफ सॉइल को बनने में मिलियंस ऑफ ईयर्स लगते हैं, तो अगर ये सॉइल डिग्रेड हो गया तो इसको वापस रिक्लेम करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। बहुत सारे फैक्टर्स हैं सॉइल फॉर्मेशन में, parent rock, relief, bed rock, climate, vegetation, other forms of life, ये सब इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं, नेचर के साथ जुड़े हुए हैं। तो अगर नेचर में चेंजेस आएगा, टेम्परेचर, ग्लेशियर्स पिघलेंगे, विंड इरोजन होगा, रनिंग वाटर इरोजन होगा, डिकम्पोजर्स की एक्टिविटी में चेंज होगा, तो ऑब्वियसली सॉइल की क्वालिटी भी नीचे जाएगी। तो कहीं ना कहीं ये सारी एक्टिविटी एक प्रॉपर बैलेंस में होनी जरूरी है अगर सॉइल के फॉर्मेशन को हमको प्रॉपर करना है, क्योंकि सॉइल डिग्रेड भी लगातार हो रहा है और सॉइल फॉर्म भी लगातार हो रहा है। सॉइल में लगातार केमिकल और ऑर्गेनिक चेंजेस होते हैं। सॉइल की बहुत सी लेयर्स हैं जो कि पहले, पहले साइंस की किताब में, साइंस एनसीईआरटी में मैंने आपको पढ़ाई है। यहाँ पे एक बेसिक आइडिया दिया है, ये तो खैर कुछ भी नहीं है। जो मेन सॉइल की लेयर्स हैं वो मैंने पहले के एनसीईआरटीज में कवर कर रखी हैं, अगर आपने देखी है तो आपको पता होगा, नहीं देखी तो देखिए जाके। तो ये सॉइल हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट निकल के आता है। इसी सॉइल में ऑर्गेनिक ह्यूमस भी होता है, इनऑर्गेनिक मटेरियल्स भी होते हैं। सॉइल फॉर्मेशन बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। सॉइल का कलर क्या है, थिकनेस क्या है, टेक्सचर क्या है, एज क्या है, केमिकल फिजिकल प्रॉपर्टीज के हिसाब से सॉइल का क्लासिफिकेशन किया जाता है। एल्यूवियल सॉइल, ब्लैक सॉइल, ठीक है ना, ब्लैक कॉटन सॉइल मैंने बहुत बार बताया है इसके बारे में, एल्यूवियल सॉइल के बारे में बहुत बार बताया है। नीचे बात की जाए तो भैया यहाँ देखिए कितने तरीके के सॉइल दिख रहे हैं, red and yellow, black, laterite, acidic, alluvial, forest and mountains, जिनको हम लोग अपनी अगली वीडियो में बात करेंगे। कहीं ना कहीं इससे सॉइल से रिलेटेड बहुत सारे एसोसिएटेड फैक्ट्स को मैं पहले एनसीईआरटी में कवर कर चुका हूँ, तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो प्लीज़ जाके देखिए। Thank you for watching this video friends, thank you for your time. नीचे कमेंट बॉक्स में अपने व्यू पॉइंट जरूर दीजिएगा। Have a great day. Video को लाइक और शेयर किए बिना मत जाइएगा। Good bye.